भाई को बचाने के लिए कर दी अपनी ही बेटी की हत्या। नमस्कार, आप देख रहे हैं NES DIGITAL TV और मैं नरेश चौधरी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। एक ऐसी खबर आपको सुनाने जा रहा हूं जिससे आपकी रूह जो है वो कांप उठेगी, क्योंकि अक्सर कई बार इंसान से गलतियां होती हैं, पर इस किस्म की गलतियां जो हैं ये आप सोच भी नहीं सकते कि कोई ऐसी गलती भी कर सकता है और इस तरह से कर सकता है, इस तरह से पूरी कहानी जो है वो रच सकता है। इस खबर में अक्सर ये है कि पूरा परिवार बीच में इन्वॉल्व होता है और एक नौ साल की बच्ची की हत्या करता है, जिसमें बच्ची का पिता, चाचा, दादा सब मिलकर एक ऐसी प्लानिंग करते हैं कि जिससे अपनी ही बेटी को मारकर हम दूसरे के अ, ऊपर आरोप डाल देंगे और इससे क्या होगा कि हमारा जो घर का व्यक्ति है उसके ऊपर जो है वो केस हल्का हो जाएगा। और सबसे बड़ी चीज़ ये थी, ऐसा क्यों किया, ये सारी कहानी आज आपको बताएंगे। पर आप लोग खबर सुनेंगे ना तो एक बार तो आपको ज़रूर एक बार जो है वो आपकी रूह जो है वो कांप उठेगी, क्योंकि खबर में सबसे बड़ी चीज़ जो अहम दिखाई गई है उसमें एक घर के व्यक्ति को बचाने की कोशिश की गई। घर में व्यक्ति को बचाने की कोशिश करते समय ये सोचा गया कि जो बच्ची जिसकी हम हत्या कर रहे हैं वो बच्ची जो है वो दोबारा से भी घर पर आ सकती है, पैदा हो सकती है, पर अगर घर का एक बड़ा शख्स जो है वो अगर अंदर हो गया तो इससे पूरा जो है वो घर बर्बाद हो जाएगा। मैं आपको खबर जो है वो पूरी विस्तार से सुनाता हूँ और खबर जो है ये उत्तर प्रदेश पीलीभीत की है, पीलीभीत ज़िले से है। यहाँ पर 10 साल की मासूम बच्ची की हत्या कर दी गई। आरोपियों का नाम बताने से पहले उसकी मौत हो गई थी। बता दें कि अब पुलिस ने इस मामले का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने बताया कि दुश्मन को फंसाने के लिए उसके पिता, चाचा, दादा ने मिलकर मासूम बच्ची की हत्या कर दी। यहाँ पर दुश्मन जो, अ, पड़ोसी था कोई, उस, उ, उ, वहीं का रहने वाला था, उसको फंसाने के लिए अपनी बच्ची की हत्या कर दी और वहीं पुलिस को गुमराह करने के लिए उन्होंने गांव को, अ, गांव को एक युवक का इसका इल्ज़ाम डाल दिया। जब पुलिस ने मामले की जांच शुरू की तो मामला कुछ और ही निकला। पुलिस ने बताया कि बच्ची ने अपने घर वालों के सामने ही दम तोड़ा था। मासूम के घर वाले उसे इलाज के लिए अस्पताल ले जाने के बजाय उसे तड़पता हुआ देख रहे थे और मोबाइल पर वीडियो बनाकर आरोपी का नाम पूछते थे। सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि बच्ची का, जब बच्ची की मौत हो रही थी, जब बच्ची तड़प रही थी, तो उसमें वो उसका वीडियो बना रहे थे कि आप उस पड़ोसी का नाम लेना। और ये कहानी आखिर, आखिर पूरी कहानी किस तरह से रची गई, ये सबसे पहले आपको बताता हूँ। बताया जा रहा है कि करीब आधे घंटे बाद जब बच्ची की मौत हो गई तब पुलिस को मामले की जानकारी दी गई। बता दें कि 10 साल की मासूम अनम के खेत में अधमरी हालत में पड़ी मिली। अनम के चाचा शदाब ने पुलिस को बताया कि वह शुक्रवार को, सुने अब यहाँ पर पूरी कहानी है क्या, शुक्रवार को बच्ची को मेला दिखाने के लिए ले गए। जो उन्होंने पूरी बात बताई पुलिस को, वो सुने पहले किस तरह से कहानी रची। उन्होंने कहा कि बच्ची को जो है वो मेला दिखाने के लिए ले गए थे। कुछ देर घुमाने के बाद बच्ची संदिग्ध तरीके से एक दुकान के पास से लापता हो गई। वहीं मरने से पहले अनम का वीडियो भी सामने आया था, जिसमें वह कुछ बोलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वह कुछ बोल पाती इससे पहले ही उसकी मौत हो गई थी। मृतक अनम के पिता अनीस ने गांव निवासी युवक शकील पर पुरानी रंजिश के चलते हत्या का आरोप लगाया था। जो उनके घर वाले थे, उन्होंने पुरानी रंजिश के चलते जो शकील नाम का युवक था उसके ऊपर जो है वो हत्या का उन्होंने आरोप लगाया। और एसपी दिनेश ने बताया कि बच्ची के पिता अनीस और दादा शहजादे व चाचा सलीम, नसीम और शदाब को गिरफ्तार कर लिया है। इसमें ये लोग क्या करते हैं, बच्ची को पहले उठाते हैं, उसे खेत में छोड़ देते हैं जाकर, उससे पहले उसको नींद की गोलियां खिलाते हैं, उसको खेत में छोड़ देते हैं। खेत में छोड़ने के बाद जब उसके पुलिस को जाके रिपोर्ट करते हैं कि हमने जो है हमारी बच्ची जो है वो हम मेला देखने के लिए गए थे, वहाँ से गुम हो गई है, हमें बच्ची जो है वो मिल नहीं पा रही है। उसके बाद बच्ची जब रिकवर होती है तो बच्ची वहाँ पर जो है अधमरी पाई जाती है और बच्ची उसके बाद जब बच्ची की मौत हो जाती है तो वीडियो भी इन लोगों ने बनाया। इसमें लोगों ने वीडियो में क्या बनाया कि जब वो बच्ची बेहोशी में जब उस बच्ची को चाकू मारे गए, उसके बाद उस बच्ची का वीडियो बनाया तड़पते हुए कि वो नाम ले कि उसने उसकी हत्या की है। और ये हत्या इसलिए सारी की गई क्योंकि बच्ची के चाचा के ऊपर उस आरोपी ने जो है वो दुष्कर्म का केस डाला हुआ था और चाचा को बचाने के लिए सारी ये जितनी भी साजिश रची गई, जितनी कहानी जो रची गई, वो सारी चाचा को बचाने के लिए रची गई। ये इसलिए अपनी बच्ची को मार दिया गया कि जब हम ये केस उस युवक के ऊपर डालेंगे तो उससे बाद उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे कि आपने हमारे जो घर के शख्स जो कि बच्ची का चाचा था उसके ऊपर दुष्कर्म का आरोप लगाया हुआ है, तो हम उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे कि आप अपना केस वापस ले लें और हम अपना केस वापस ले लेंगे। जिस तरह से चाहे अगर फंसेंगे तो दोनों फंसेंगे। पर अब सबसे बड़ी चीज़ इसमें देखने वाली ये है कि आखिर एक 9 साल की मासूम बच्ची, उसका क्या कसूर था, उस बच्ची का क्या कसूर था जिस बच्ची को एक पूरी प्लानिंग के तहत अपने ही घर के व्यक्तियों ने, अपने ही परिवार में, आपके घर में भी अक्सर बच्चे होंगे, आप लोग सोचते हैं कितना प्यार हम लोग अपने बच्चों से करते हैं, पर हम ऐसा कर लें कि सोच लें कि हमारे घर में ये छोटी बच्ची फिर से एक पैदा हो सकती है, पर इसको मार देते हैं जिससे घर का जो है वो शख्स बच जाएगा। और ये खबर जो थी ये यूपी से थी। फिलहाल आप बने रहे हमारे साथ, यूं ही देखते रहें NES DIGITAL TV। जय हिंद, जय भारत, जय JAMMU।